कहा नाम ताको कहा कै कहा वै कहा मैं बखानू कहे मो ना वै वाहि गुरू जी का खाल सा वाहि गुरू जी की फते गुरू रूप गुरू प्यारी साथ संग जी ओ मैं हम अंदीप सिंग ते प्रोग्राम लेके हाजिर हां सिंग सहबान संगत जी वड़ेयां ओदियां वड़ेयां जिम्मेवारियां हुंदियांने ते इना जिम्मेवारियां नू निवोंदियां कई वारी साननू कुछ ऐजो हे फैंसले लेने पैजान दे हन जो के कईयां दे हक विजी जान देने ते कईयां दे विरोध देविच सो असी आज आप जीदी मुलाकात करवोंड जा रही हां सिख जग्त दी एक एहोजी शक्षियत देनाल जिनाने बतोर जथेदार शिरी अकाल तक्त साहिब देविच अपनी सेवानी भाई असी गल का रही हां प्रोफेसर मंजीत सिंग जीदी जोके अपनी सेवा धुरान कुझ एहोजे फैंसले सिंग साहिबान जी ने लिते जिना करके शायद सिंग साहिबान जीनू कईया दी नाराज गीवी चेलनी पई मैं ऐसे आप्ने इना अलफाथां यह संकोच दा हां ते आप जीदी मुलाकात करवने चाहनगा ते师 Hamatas ते अपनजाब गुरुभाणी चैनल अब ऐतने वेकलिप प्रोग्रां देविच आप जीदा स्वागत कारती हैं जी तनवाद आप जीदा स्वागत कारती हैं आप जी ने रुजेवियां पर जीवन देविचों सानु समावख्ष की निवाजिया है तक यसी आप जी दे निजी जीवन देविकुछ पाख संगतां दे संग मुख लाकिया सकीए सो सिंसाब जी आप जी बतोर जथे रहा जथे दार सिवा निवांदे रहे हो शरीय काल तक साहिव देविच कई वारी साननु आप जी फैंसले सानने जो के आप जी नू लेने पए सबतों पहला तां गुरू पास्षादा तानवाद फिर तोड़े सारे चैनल दे प्रबंध कांदा ताड़ा तानवाद के तुसी मैंनू संगतां दे रूबू होंदा मौका दिता है जिन्दगी जद नू मनुक निजी तौरते जूनदा है तान ओस दे वक्री रंग टंग होंदे ने वक्री सोच होंदी है वक्रियां उदियां इच्छामा मानतामा होंदी आने विचार होंदे पर जदो किसे मनुख नो किसे कौमी जिम्मेवारी देवेच समा गुजारना पेंदा है, खास्त और ते तार्मिक पक्तों, ता उथे बिलकुल ही एक वखरे किसम दी जेंदगी तो अनुजियोन दे लेई, अपने आपनो वचनबद करना पेंदा अनुजियोन दे वेच जतिदार सी अकालतक सहते सिंह से प्रोफेसर दर्शन सिंह हो रही है, उन्हाने हुकम करके मैनु एथे लियांदा सी, एक बड़ी गुमनाम जेही, थोडी जी कहलो, जो प्रहनवाली जिंदगी ते गुरू दे शब्द नार जोडन ते जोडन दी, एही गुरू चर्ना विच ते अपने विद्या दे आता, इंको बैठके दात जो प्रापत होई, उड़ा की चल रहा सी, जहां फेर मोका मिलिया, बतोर प्रिंसिपल, मैंनु विद्यक्से में वर्यान बाउंदा, फिर कॉल जामें चिपड़ा होंदा, समा मिलिया, उसे अर्षे दौरान ही, हालात ने कुछ ऐसा मोड लिया, कि मैंनु गुरू कर सेवा कर दियां कर दियां, एथे लियांदा हुकम करके, क्यूंके मेरे तुम पहला सिंग सहब, यानि बल्बीर सिंग होरी उनको प्रुबास सी, उनना दा कतल हो गया सी, कुछ होनगी हालात उनना दा जिकर करन दी लोगने, उनना हालात तां दे विच कोई इस पासे नहीं सी आउन दी जुरूरत कर दा, पर मैंनु चार महीने दी, काफी ज़्यादा कश्म कश्तों बाद, ना बार बार करन तों बाद, एथे हुकम करके लियांदा, ते मैं इसनो अकाल पुर्खता पाना समझ के, ते जथे दर अकाल तक सहता हुकम जान के, एक गुरू कर दी चौर बरदारी दासे मां, हमारे पुर अरदास करके लियांदा, ओ हालात उनना दे बहुत ही ज़्यादा, अनसुखा में मैं लफस बरतर हुआ, उसी है, हकाली ली खाड़कू जथे बंदियां, नौजवान बचे ओ कौम दे मान सतकार दे लेई, संगर्ष विच जूज रह सी, चुरासी वाड़ा पाना वर्त चुकिया सी, एक बासे पंजाब दे विच, सी आरपी करके, फाउज करके, दैश दा महौल सी, किस वेले, किस नौजवान बच्चे नूँ कमाद विच टेरी हो जाना, किस वेले सडकते मिटी हो जाना, कुछ नहीं सी पता हम दा, और मैं भी गल कहां थानू कि ओस वेले तकतां दे जथेदार साहबान दावी सिलसला बड़ा अजीबो गरीव सी, दो दो तिम तिन जथेदार बने होई सी गए, ते बड़ी एक अजीबो गरीव अनसुखामी प्रस्तिती बनी होई सी, जिस वेले, अई थे तक्सिरी केस कड साहब महराज ने अपने दर करते चोर परदारी लेई बुला लिया, ये थे सेवा ने बाउंदेया, प्रफेसर दर्शिन सेंग होरा ने जथे अस्तीफा देता था, फिर मेरे ते जोर पाया गया कि उथे आके संबाड़ो, चलो, गुरू ने जो खेड बरताउने से उथे ज संबार सी है, और हर्ज में वरी अपने आप चीक अगनी परीख्या सी, सेवा बक्षिश होन तों पहला ही, एक मामला पख्या होया सी, डॉक्टर प्यार सिंग हो रहा दा, सिर्गुरु गरंद साहफ जी दे सबंद विच एक किताब उना ने लिखी सी, जी दे विच कुछ ए पावनामा नों जखमी करनवाले सी गे, ते बहुत ज्यादा रोज सी, उना देप्रती, ते उस पहले मसले तों ए जिम्यवारी निबाउंदा सेलसला शुरूर होया सी, ते मेरे सामने उस विले एक तां कौम दे विद्वाना दा मान सतकार सी, एक पासे कौम दियां पावनामा, एक पासे सिरी गुरू गरंत से पात्षाजी दा सिदान तक ते इतिहासक पक, ते गुरू दे तौर ते जीवन्त गुरू दे तौर ते उना दा मान सतकार, इस सायारे पक्खान उते हंच रखके फैसला लेना सी हा, पांज सिंग साहवान वह बहुत रोस विच सी है, विद्वाना ची रोस सी गा, और उना वल्लों लगातार डाक्टर प्यार सिंग दे मसले विच दे, डाक्टर पिशावरा सिंग दे मसले ची क्योंके दोना नहीं किताब बने, लगातार पतर आ रहे सी है, शून एक मिटी पर दू जग, कर दियां अथूँ अथूँ फैसले आट शटला शलू है, पंज सेह भान में बैठके गुरूदी मर्यादा विच पंधदी मर्यादा विच जो विचार की थी, विदवाना दीराय नू समने रखके ते कूमधियां पावनामा नू समने रखके ता ओ्टर प्यार सिंग दे में जुग एक गल्ज स्था मन्दिपसी मैं तवन्नों यह थे दास देयां कि गुरू दे सेवादार होन दे ना थे अपने विद्या दातियां को बैठके गुरू चर्ना वेच बैठके जन्ना समा पिछला गुजरिया सी गाव ओदे विच एक कोई गाल अंदर द्रेड सी के गुरू दे सेख दे तौरते किसे भी सेख दा मान अपना मान समझना यह थे किसे भी सेख दा अपमान अपना अपमान समझना किसे गुर सेख नू अपमानत उन्दा देखना मैंनो नी सी ठीट बहुत कुछ अपने बारे उना ने दसन दी कोशिश करें दक्रसाब मैंनू पता है मैं क्योंके विद्या खेतर चवेचर जा रहे है ते मैंनू तवाड़ी कीती हुई सालां साल दी में तदा भी पता है बहुत कुछ चंगा विद्यवता पर पूर तुसीन लिखिया बढ़ियां किताब बंत वाड़ियां यूनिवरस्टी ले तुसीन प्रोफेसर हों पर आज वो कुछ लिखिया गया है ये लिखन तो बगयर भी सरसाकता सिता है कौम नों ते अगई बड़े जखम लगे होई ना साड़े को ले देके स्री गुरु ग्रंद साहवी ते है जीदे करके इस दुनिया पर्दे विच सेख वड़ी तों वड़ी अगनी प्रिख्या विच्छों भी गुरु बख्षिश नाल हमेशा सुरुकरू होके निकरते रहे ने ते एक थे अपाँ एक जीज तो अड़े ते आन्टी को नहीं आया इस अध्या अध्या ने पामें पर साची लिखन दा भी साहित तवर्ते एक वख़रा टंग होंदा शेली दे पकों, बोली दे पकों, विचाराँ दे पकों, पर एते है गुरू गुरू गुरंद से महराइज दी कर सी, एते लोग पर लोग दा सुख दाता, मान देने दुनिया पर दे सिक, ते ख्याल नहीं आया तो अनुग इस गाल दा पही, एस मेरी लिखत दे कर की, उसे च फेर भी उना दी बुजर्गी नू तयान चराखके, ए दी बुजर्ग उमर चने में, फेर भी कौम दे विदमना विचारा, सिंह साहवान ना अस्रा करके, एही कीता, के जित्थे गुरू गुरंद से पाथशादी संपाधना होई, उथे जाके चारी दिन सो खुनी साहदा कारें, तो घिरतन सौनलो बैठके, तांके गुरू कर दे विचे गुरू दरते, तो से गुरू गुरंद से पाथशादे सामने, बक्षे होई गुर्सिक, निवाज जे गुर्सिक पाणने, तो कौम दिया निगाहाँ चा, तो अड़े प्रती, रोस्ती पावना ना रहे, हा वड़े तो वड़े गुनानों भी गुरू दी मत अनुसार, इस तरह ने जिठन दी कोशिश कीती जावे, जिदिना कौम देविच, अपना संसार देविच, सिख प्राद अतमाशाना बने, जिविशिए सिंग सभ गुरू नानक देव जी दा ऐसी दा आनता के पहला पगती तो फेर शक्ति, गुरू हर गोविची महराज ने भी बाचे शक्ति केती, तो मेरे खाला थोड़े मान दे अंदर वी पावना सीगी, के अकाल तक जथे दार हों दे बावजूद भी तुसी एस गालनों समझ दे सीखे किसे सिख दी पावना नों ठेस ना पहुंचे, के दु रूहानी शक्ति, तो मिलनी सेखनों पगती विच्छों है, अधियात्मक कमाई विच्छों मिलनी है, ते अधियात्मक कमाई गुर्बानी दी बक्षिश कीती होई गुर्मत जीवन जुगतों बिना नहीं होनी, दुनिया दे होर तार्मक विश्वासां वाले सजण, उना न देड़ा है, ओदे लिए कोई जाप, कोई ताप, कोई त्याग, कोई किसी किसम दा होर कर्मकांड देड़ा है, ओ अर्थ पर पूर नहीं है, एको एक काली, के गुर्बानी, गुर्बानी दे प्रती शर्दा, समर्पन, ते अन तिड़किया प्रोसा, ते ओदे अनुसार, न अधे आत्मक कमाई, बस ओदे विचों जेड़ी शक्ती मिलनी है, और उस शक्ती दे रहें, किसे दा बुरा नहीं हो सकदा, किसे दा मंदा नहीं सोचिया जा सकदा, किसे नू, तुसी इर्खा पावनाल, हंकार जां करोद दी पावनाल, नफ्रत दी पावनाल, नहीं देख स मेरी बनाल, पाण हैं, सिक्ख पांत दा। गुरुण नान कपाशया दे निर्मल पानत दा, गुरु खाल्सा पांत दा दे दुनिया है, जी वियासि सीरी साब नों भी कदे तलवार निकेंदे य tot सि किरपान केंदे हैं क्योंकि किसिनु किसे złू मारने वास्ते नहीं वणिया करा करने व्णिया इछ शिरी सहेब इछ किरपान है इछ सध्वषी अलई पीड duluillaistan इसे करके जो गुर्बानी दा संजम में आदेश है, वो साड़े केवल रुजानना जीवन ते ही नहीं, जदों सानों किते तर्म युद विच भी जुजना पैंदा है, दुनिया देली युद ने साड़े ली तर्म युद है, साड़े ली युद भी जिड़ है, वो तर्म दे जुड़िया होया, जे असी तर्म तों बहरा जाके युद दू अपनों ने जो दे विच शामल हूने या, ते फिर दुनिया दी पीड विच गुवाच गए, साड़ा नियारा पन निराला पन जेड़ा है, वो फिर पासे रह गया, ते गुरु पात्षाद जी दे अपने ज अधिया नंदपुर सहर दी तर्ती दे वेच जदों मुगल पठाना दी एक बच्ची सिंगां दे हाथ आगई सीगी, सिंगां दे मानुच आया सी यसी बदला लेए, जो साड़ियां ती यां पनानों बेपत कर दे ता असी अज बदला लेन दा मोका मिलेंगे, लेकिन गुर अधियां पन्त अधियां जीवन टांग सी, वह इस गाल्दी इजास्त नहीं दे दे दा ते फिर उनके माराज कोल चली है, ते माहराज कोल जदों पुछे आके सचे पाधिशा फिर साननों बदला लेन दा जे मौका मेले आया है, ता फिर असी क्यों ना लेए, की हर्जा पन्त उचेरे, ना है अधो गत अधो गत विख्या पुचाओं, ता ते कल्मल करन हटाना, मैं एनी कल्मल करना, सिंगा ने ए अखिया, पुन सिंगन बूजय गुन खाने, सकल तुर्क पुगमे हिंदवाने, सिंग बदला ले पला जनाव है, गुर शास्तर क्यों वर्ज हट पुन साथकुर बोले तिस बेरे, मैं ले जानों पंत उचेरे, ना है अधो गत विख्या पुचाओं, ता ते कल्मल करना हटाओं, मैं ए दुनिया जो कुछ ना समझिया कर दी बे संजमा पन, मैं अपने सिंग नहीं करना, अकाल तक सहर दी सेवा दी जदों बक्षिश होई ता मेरे समने ए भी करना से, कि मेरे उते गुरू दे शब्द दा कुंडा है, ते इस करके फैसले लेंड लगियां, पक पात, निजी रंजश, जा कोई तड़े दा ख्याल, मेरे मन चांदा है जे, ता फिर ये पाप है, फिर ए अकाल तक सहर दे एस रुतबे दी, एस सेवा कुवर्तों है, ए दे विच समा पाके, मैं भी तुर जाना, मेरे तुपहला भी तुर गए, और वाड़ेयां ने भी, ए बंदयाने आई जाना, जाई जाना है, पर ए पद्वियां किसे दी मलकियत नहीं, ए कौम दी अमानत ने, ती कौम दे वल्लों मिली हुई असीस ए अपनी स्यानत नाड जा अपनी किसे ल्याकत नाड प्रापत होयां होयां पद्वियां नहीं हान, जे में संसारक पद्वियां नहीं, संसारक रुतबे नहीं, ए ओस तरह दी कोई पद्वी ओस तरह दा रुतबा नहीं है, ये ते निरोल बक्षिश है, ते ओस बक्षिश नाड जुड़के सेभा न बाउंदेयां, जे कि ते एहुज एहसास आगया मन्त के मैं ते सुप्रीमा, जा मैं ऐह कर सकदां, ऐह कर सकदां, तां फिर होरपा में कुछ हो जाए, वो बक्षिश तो बंजय हो जाए, वो इतिहास दे पन्यां ते अर्थ होर हो जाने, ते जास करे दी सी, सेचे पाथशा एक इर्पा करे ओ, स्याज बक्षिव, ते अपने शब्द दा कुंडा सिर्थे रख्यो, ऐसा न हो है कि ते फर्जन बाउंदेयां कुताही हो जाए, बेसंजमापन आ जाए, अपना निर्मल पै जड़ाना उबना के रख्यो, और नहीं कुषिष कर दा तुक मैं जदो मैं लिखा जोका करन दी, कोशिष करता थी, ते ओधे जड़े नतीजे से औधे नतीजे सि, औधे नतीजे सि, नतीँवेंस सि, ओधे सम्ने आउधे सि, के विरोद भी होना, बहुत कुश होएगा, हाँक जो बोलन वाले काट होंगे, प्रिखा भी पैदा होएगी, पारे सारा कुछ परवान करना, और इसाब कुछ हुंदा रहा, एथों तक के सरीर के तोरते नुकसान प्षानवाडियां भी, कडियां, देखनियां पईयां, तेनवारी सरीर के हमले आदा भी सामना करना प्याद उना हालातां देवेच, पार उ सारा कुछ करता पुर्खती खेट समझके, समा ऐसा भी आया, जदों रिष्टेदार भी फते बलॉंडतों गुरेज करन लागे सी है, पर इने आपते मरना, बचे ते जतीम हो जाने पर ये सानूं भी मरवाएगा है, नुकसान साड़ा भी करवाएगा, इस करके संखोच करन सारा के, ओ बड़े विस्माद परेते नसीगे हो, जदों मैंनू इस सारा कुछ हंडा उना प्यास है, और उस बंदे नूजे ने हमेशा ही संखोच मी गुम्राम जी जिन्दगी जिवन दी आदत पाई होगे, नहीं किसे नाल कोई हो जा, हालांके साना अठात्तर दे उस विसाखी वाले दुखांत दे विच जदों तेरान सिंगा दी शहादत होई आए, ओ भी ओदे विच मैं शामल सी, उस सारा कुछ आपने आप दी हंडाया, पाईसाय फौजा सिंग हो रहां दी, प्यार सांज करके, बहुत कुछ देखिया, ओ तों बाद भी नफरत, गल्त फ देखिया, पर ए जड़ा समा सी न, ए इस पक्षों जिम्हवारियां वारा होन करके बहुत ज़्यादा, तखतां दे तेंतें जथेदार होन करके होर ज़्यादा, बेना वज़ा तो खिलाफत भी चाल दे सी, अकाली लीडर बारा आगे, उन तेरां अकाली दाल सी उसे, चोटे बड़े तेरां अकाली दाल सी उसे, और कोई किसे न, फते बुला के राजी न, सवेरे उठके, जब्टी सहवदा नेतनेम करने वाले तो शायद काट होन, पर एक दूजे दी पाग लोण वाले, पाग उचालन वाले, ओना दी गिंटी बास सी, और सारी अपने आपन पांथ दे बड़े हतैशी और पांथ सेवक होंदे ते दूजे न, कदार ते सरकारिया ते बगएरा बगएरा जो भी पाद दे तो पद्दा लवस बरक्तिया जासा, एक पास से बच्चे नौजवान कमादां मेचे टेरी हो रहे, पिंडां दे वेच खाली हो गए ते, कोई बरातनी चड़नी वीवी साल, 15-15 साल, एक पास से सरकार ओ रोज गोडियां मारने वाले पासे, अकालिया नाल संगर्ष चालदा प्यार, बहुत अजीबो गरीब हालात विच गाल तक से दी, सेवा दा जदों, महराज ने मौका, ते हालते सी भी पंज बजे तों बाद पंजाब चिक देश दा महौल ऐसा होंदा सी पांग रोकी कर आच चले जांगे से, बाहर कोई चिडी नी सी फटक दी नजर आउं दी, CRP फिर दी है सारे पासे, फौज फिर दी है सारे पासे, और गोलिया दी छांदे विच चाल गया सारे लिए साव कोई पता नी सी किस वेले कीदे सरी लृ की सय पाना वा पर जाना है, किसे गुरदे विच की पाना वा पर जाना किते होर जह ते कीक ख हो सिआल कपाता। तो उनके राख देयांगा, आफ एक्रे चाल दे सी गए, जिस वेले मेरे समने, ए फिर मसले खड़े होगे, इना विद्वानन दे, इना डाक्टर पिशोरा संग दे, डाक्टर प्यार संग दे, मसले ने बेड़ें तों बात, मेरे समने, मसले आगे, बुटा संग वाडा मसला लिखती चिठी आई, निहांग संग, बाबा संता संग दा मसला आ गया, रशपाल संग दिल्ली वाले दा मसला आ गया, ए एह उजे प्यानक मसले सी गे, जिनां बारे कोई भी गल करने जड़ी सी, ओ अपने आपनों सरीर रखता हुरते, कत्म कर आउन बारे वाड़ी गाल सी, ऐह उजे प्रस्तेती सी, पर सचे पात्षाते चर्ना चर्दास करकर के, महराज निर्पक रखे, किसे संसार को पै लालज तों उपर, मेरे कुड़ों नहीं होना, तुसी ही रख लोंगे तों इस तरह दी बेंती तरला लेके से सहवाना नार बैठी दा से, बड़े हल्जाम रखे, पदे तो पदे हल्जाम रखे, उसे ही समय दवरान, गुरु साहिब ने बख्षिशे कीती के, इंटर फेत कांफरेंसे से, दूजे तर्मा दे म मुख्यान आर मिल बैठन दा मौका मारज ने लिए, वो एक नमा तजर्बा सी अकाल तक सहते, जतिदार साहबान पहला इस तरह सरगर्ण ने से, ठाल इस अबस्तौन आर मिल बैए, यि जतिदान आर मिल झाल का वीजान घटिवान पहला दो तक सहते, जतिदार्ञार मिल झाल कि अपल किया व